हेलो दोस्तों, welcome to Success Plus Academy. मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महान ग्रीक फिलोसोफर और आइडियलिस्टिक Philosophy के जनक माने जाने वाले plato ki jivani, उनके योगदान और उनके फिलोसॉफिकल आइडियाज़ के बारे में। तो Plato कौन थे? एक ग्रीक फिलोसोफर थे, ये ठीक है, लेकिन वो कहाँ रहे, किस तरीके का उनका जीवन था, वो इस यूनिवर्स के बारे में क्या सोचते थे, समाज के बारे में क्या सोचते थे, व्यक्ति विशेष के बारे में क्या सोचते थे और उनके पॉलिटिकल थॉट्स किस तरीके के थे, इन सभी चीज़ों के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। तो Plato जो हैं इनको माना जाता है अकेडमी का फाउंडर और Platonic school of thought का भी ये फाउंडर हैं। तो अकेडमी एक इंस्टीट्यूट था ग्रीक में, एथेंस में, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। ये 380 बीसी में ये बना था और काफ़ी लंबे समय तक ये इंस्टीट्यूट रहा था ग्रीस में। उसके बाद हम बात करते हैं इनके बारे में डिटेल में, लेकिन पहले मैं आपसे एक बात करता हूँ कि अगर ग्रीक फिलोसोफर्स की बात करें तो बहुत सारे फिलोसोफर्स आपको ग्रीस में देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इस तरीके के फिलोसोफर्स, ये जो लीनेज आपको दिख रही है ना, ये लीनेज देखिए, ये है सोक्रेटिस। सोक्रेटिस को भी महानतम फिलोसोफर्स में से माना जाता है। ये है Plato और ये है एरिस्टोटल और ये है आगे Alexander the Great. Alexander the Great तो एक फिलोसोफर नहीं है, वो एक राजा हैं, सिकंदर महान जिनको हम भारत में जानते हैं, अलेक्जेंडर द ग्रेट जो विश्व विजेता माने जाते हैं, ये तो सबसे बड़े राजाओं में से एक शुमार हैं। लेकिन इन तीनों की तिगड़ी को आप देखिए, ऐसे फिलोसोफर्स आपको एक ही लीनेज में कहाँ देखने को मिलेंगे कि सोक्रेटिस, Plato और एरिस्टोटल, जो कि इतने महान फिलोसोफर हैं कि हर किसी की जो थॉट है उनको पूरी दुनिया पढ़ती है, सब जानना चाहते हैं कि एरिस्टोटल क्या बोले थे इस बारे में, इस विषय के बारे में एरिस्टोटल के क्या आइडियाज़ थे, Plato के क्या आइडिया थे, सोक्रेटिस ने क्या कहा था। सोक्रेटिस को भारत में हम सुकरात कहते हैं, एरिस्टोटल को अरस्तु कहते हैं हिंदी में। तो ये लोग इतने गजब के फिलोसोफर थे, मैं इनकी तारीफ में कोई पुल नहीं बांध रहा हूँ, सच में थे, आप इनके बारे में जानेंगे समझ में आ जाएगा। भारत में भी बहुत अच्छे अच्छे फिलोसोफर हुए हैं, लेकिन एक लीनेज एक साथ ऐसे फिलोसोफर जो एक पीढ़ी दर पीढ़ी कि सोक्रेटिस के शिष्य Plato आए, Plato के बाद एरिस्टोटल आए और एरिस्टोटल के बाद उन्होंने शिक्षा दे के अलेक्जेंडर जैसा एक महान राजा बनाया। तो इनके बारे में हम सब के बारे में पढ़ चुके हैं, वैसे तो सिर्फ Plato बचे हैं, इन तीनों के बारे में हमने Biography कर ली है, आप जाके देखें तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी इनकी Biography। और आप Telegram चैनल भी Success Plus Academy का ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आप अपनी ओपिनियन दे सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। साथ ही साथ जो आपको वीडियोस की पीडीएफ भी वहाँ पे मिल जाएगी और वीडियो की अपडेट भी वहाँ पे मिलती रहेगी, तो वो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रखा है। तो Plato एज ए स्कॉलर क्या थी, उन्होंने किन किन विषयों का अध्ययन किया, किस चीज़ चीज़ में उनका कंट्रीब्यूशन है, पहले उसकी बात कर लेते हैं। तो एक तो उनको माना जाता है father of idealism in philosophy. Philosophy के अंदर वो idealism को प्रमोट करने वाले पहले व्यक्ति, पहले मतलब उनके फादर फिगर माने जाते हैं। वो एक प्योर आइडियलिस्टिक थे, Plato एक प्योर आइडियलिस्टिक थे। वो किसी भी तरीके की मिलावट को बर्दाश्त नहीं करते थे। वो एक तरह से उन्होंने तो एक वर्ड बना रखा था, मैं आपको एक थ्योरी ऑफ फॉर्म बताऊंगा तो आपको पता चलेगा कि वो कहते थे कि दो तरह की दुनिया है, एक वो जो प्योर है और वो रियल है, और एक जिस दुनिया में हम रहते हैं, जिस फिजिकल रियल में हम रहते हैं, वो तो एक दिखावा है, वो तो माया जाल है, वो तो एक तरीके का ऐसा है जो परफेक्ट नहीं है। तो वो परफेक्शनिज्म की बात करते थे। वो कुछ लोग इसीलिए कहते हैं कि जो प्लेटो की जो थॉट है, जो फिलोसॉफी है, वो यूटोपियन है। यूटोपियन क्या होता है? यूटोपियन होता है कि प्रैक्टिकल जो नहीं है, जो रियल नहीं है, वो आइडियलिस्टिक है, वो विचारों में ही ठीक लगती है, वो किताबों में ही लगती है, लेकिन वो प्रैक्टिकल फॉर्म उसका लाया नहीं जा सकता। लेकिन प्लेटो क्या कहते थे? प्रैक्टिकल फॉर्म लाया जा सकता है, बस आपको उसके लिए बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ेगा और उसके आप करीब जा सकते हैं। एकदम परफेक्ट तो नहीं बन सकते, लेकिन वो एकदम उसके करीब तो जाने की आप कोशिश ज़रूर करिए। जैसे कार्ल मार्क्स की थ्योरीज हैं, उनको भी यूटोपियन थ्योरीज कहा जाता है, वैसे ही कुछ लोग प्लेटो की जो वर्ल्ड है उसको भी प्लूटोनिक वर्ल्ड या फिर कुछ लोग यूटोपियन वर्ल्ड भी कह देते हैं। मेटाफिजिक्स में भी इनका काफ़ी योगदान है। मेटाफिजिक्स एक तो होती है, आप जानते हैं फिजिक्स, और एक है मेटाफिजिक्स जो कि बात करती है यूनिवर्स में किस किस चीज़ में क्या ऑब्जेक्ट किस तरह से उनका क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या काम है, इन सब चीज़ों के बारे में बात होती है। मतलब तो मेटाफिजिक्स के बारे में हम डिटेल में बाद में बात करेंगे। उसके बाद है इन्होंने राइटिंग में भी काफ़ी एक्सप्लोर किया खुद को, जस्टिस के बारे में, ब्यूटी के बारे में, इक्वलिटी के बारे में भी इन्होंने काफ़ी अपने आइडियाज़ को प्रमोट किया, बताया है कि क्या वो समझते हैं जस्टिस के बारे में, वो क्या मानते हैं, ब्यूटी के बारे में उनके क्या ओपिनियन है, इक्वलिटी के बारे में क्या ओपिनियन है, ठीक है, डेमोक्रेसी वगैरह वो भी हम बात करेंगे। जस्टिस के बारे में इनके ऊपर एक काफ़ी बड़ा प्रभाव था, जस्टिस के को लेकर इनके जीवन में एक बड़ा इवेंट हुआ था। वो क्या था? सोक्रेटिस की जो डेथ थी, सोक्रेटिस को जिस तरीके से पनिश करके जहर का प्याला दे के मारा गया इनके गुरु को, तो वो इनके ऊपर बड़ा एक तरीके से प्रभाव था जस्टिस सिस्टम का। अस्थेटिक्स में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया है, पॉलिटिकल Philosophy तो दी ही है, थियोलॉजी में भी बात की है, कॉस्मोलॉजी के ऊपर काफ़ी इनका वर्क है। फिर फिर फिलो, फिलोसॉफी ऑफ लैंग्वेज, इसको हम कभी दिन सेपरेटली पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद है इन्होंने अकेडमी नाम की एक इंस्टीट्यूट स्टार्ट किया था एथेंस में, जो कि माना जाता है कि one of the first institute था दुनिया में हायर एजुकेशन का। दुनिया में बहुत सारे इंस्टीट्यूट हुए हैं बड़े-बड़े, भारत के में अगर बात करें तक्षशिला, नालंदा जैसे बड़े-बड़े विश्वविद्यालय थे, उसी तरीके से ये अकेडमी भी जो है वेस्टर्न वर्ल्ड में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट था, जो 380 बीसी में ही प्लेटो ने स्टार्ट कर दिया था। अब बात करें प्लेटो के जीवन की, तो आप जानते हैं कि बहुत पुराना समय था, एग्जैक्ट डेट तो क्या आप एग्जैक्ट ईयर भी पता नहीं कर सकते कि प्लेटो का जन्म कहाँ हुआ था। ज़्यादातर हिस्टोरियंस मानते हैं कि 428 से मान लेके लगभग 423 के बीच में इनका जन्म हुआ था। कुछ चार, कोई 428 बताएगा, कोई 427 बीसी बताएगा, कोई 423 24 बताएगा। तो आप ये मान के चलिए 428 से लेके 423 बीसी के बीच में कहीं पे इनका जन्म हुआ था एथेंस में। एथेंस जो कि ग्रीस की कैपिटल हुआ करती थी। और मृत्यु इनकी हुई थी 348 या तीन सौ सैंतालीस बीसी में, लगभग 80 साल की एज में इनकी डेथ हुई थी। तीन सौ पिचासी बीसी में जो है इन्होंने Platonic school of thought और अकेडमी, ये जो अकेडमी है, सॉरी अकेडमी जो है इसको इन्होंने स्टार्ट कर दिया था वेस्टर्न वर्ल्ड में, और 380 में पिचासी में प्लेटोनिक वर्ल्ड और अकेडमी 380 में इन्होंने स्टार्ट किया था। उसके बाद जो प्लेटो की जो कंट्रीब्यूशन है उसको हम कहाँ पढ़ते हैं? देखिए मैंने क्या बताया था जब हम सोक्रेटिस को पढ़ रहे थे तो सोक्रेटिस ने कभी कोई किताब नहीं लिखी। सोक्रेटिस अपने आइडियाज़ को सिर्फ प्रीच करते थे, अपने शिष्यों को बताते थे, सिर्फ एजुकेट करते थे। उनके जो शिष्य थे जैसे प्लूटो खुद और, और जो दूसरे शिष्य थे जेनोफोन वगैरह, वो लिखते थे और वही कंट्रीब्यूशन उनका बताया जाता है कि ये ये सोच थी सोक्रेटिस की, ये फिलोसॉफिकल आइडियाज़ थे। लेकिन प्लेटो खुद लिखते थे और उनके 36 डायलॉग हैं। डायलॉग फॉर्म में ही उन्होंने अपने वर्क को लिखा है। डायलॉग्स बोलते हैं इनको, 36 एक तरह से किताबें हैं। उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट है द रिपब्लिक. रिपब्लिक जो है सबसे फेमस बुक है। उसके अलावा एक और बुक है वो इम्पोर्टेंट है, अपोलॉजी टू अपोलॉजी ऑफ सोक्रेटिस। इसमें सोक्रेटिस के बारे में इन्होंने बताया हुआ है कि सोक्रेटिस को जब पनिश किया गया, उनके जो मतलब उसमें उन्होंने ये सब बताया है कि हम सोक्रेटिस माफ़ी मांगते हैं इस चीज़ के लिए कि उन्होंने लोगों को एजुकेट किया, लोगों को जगाया, जागरूक किया, उस चीज़ के लिए सोक्रेटिस माफ़ी मांगते हैं, बल्कि उन्होंने कोई बुरा काम नहीं किया, लेकिन उनको पनिश किया जा रहा है इसलिए क्योंकि उन्होंने एजुकेट किया। तो ये सब चीज़ें जो हैं सोक्रेटिस के जीवन के बारे में भी अपोलॉजी ऑफ सोक्रेटिस में इन्होंने बताया हुआ है। ये सोक्रेटिस के स्टूडेंट थे और एरिस्टोटल के टीचर थे, तो गजब की लीनेज के बीच में ये आ रहे थे। तो प्लेटो एक गजब के फिलोसोफर थे और इनकी तारीफ में किसी ने क्या कहा है, एक वेस्टर्न फिलोसोफर हैं Alfred Whitehead, modern world के ही हैं। इन्होंने क्या कहा था, the safest the safest general characteristic of the European philosophical tradition is that consist of series of footnote to Plato. इन्होंने कहा कि जो पूरी की पूरी वेस्टर्न फिलोसॉफी है ना, ये किस चीज़ के ऊपर आधार है, आधारित है, प्लेटो की जो फिलोसॉफी है उसके ऊपर फुटनोट है। मतलब प्लेटो ने कुछ काम स्टार्ट किया था, उसी को लोग आगे करके डेवलप कर रहे हैं। ये उनके लिए सिर्फ डेवलपमेंट वर्क है। प्लेटो ने काम तो ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया था, कुछ नया नहीं कर रहे हैं। प्लूटो ने जो छोड़ा था उन्हीं के फुटप्रिंट पे ये लोग चल रहे हैं, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। तो कितनी गजब की बात कही, कितनी गजब तारीफ करी है प्लेटो की। तो इतने बड़े शब्द कहे हैं तो बहुत गजब के फिलोसोफर रहे होंगे, आप समझ सकते हैं। अब प्लेटो को जानते हैं उनके खुद के कोट्स में कि प्लेटो किस तरीके की बातें कहते थे, तो आपको समझ में आएगा कि वो सच में कितने महान व्यक्ति थे।
उन्होंने कहा कि one of the penalistic of refusing the participate in politics is that you end up being govern by your inferiors. कुछ लोग कहते हैं ना जैसे कि मुझे पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट नहीं है, मैं तो ए पॉलिटिकल हूँ और मुझे सब एक जैसे ही हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो उन लोगों के लिए ये है ये वाला कोट कि जो लोग ये सोचते हैं कि मैं तो पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करूँगा ही नहीं, तो वो एक दिन देखेंगे कि वो ऐसे लोगों के द्वारा गवर्न किए जा रहे हैं जो उनसे ज़्यादा बेवकूफ़ हैं, उनसे ज़्यादा नीचे हैं और वो रूल करने के लायक ही नहीं है। लेकिन जिम्मेदार कौन है? वही लोग हैं जिन्होंने ढंग के पॉलिटिशियंस को आगे सत्ता में नहीं बिठाया और वो कह रहे हैं कि हम तो पॉलिटिक्स में वही नहीं है, हम तो इच्छुक ही नहीं हैं, इंटरेस्टेड ही नहीं हैं। तो वो जब कल को अगर सरकार को दोष दें किसी चीज़ का, तो वो उस दोष देने के काबिल नहीं है, दोष देने के उनको हक नहीं है। उसके बाद human behaviour flows from three main sources. तीन सोर्सेज की बात की है ह्यूमन बिहेवियर में, जिसमें है डिज़ायर, इमोशन और नॉलेज। इन तीन चीज़ों की वजह से ही ह्यूमन बिहेवियर का इधर से उधर फ्लो होता है, डेवलपमेंट होता है कि कोई व्यक्ति कैसा है, तो उसके डिज़ायर्स क्या हैं, उसकी क्या इच्छाएँ हैं, उसके अलावा उसके इमोशंस कैसे हैं, इमोशंस किस चीज़ को लेकर किस तरीके से वो इमोशनल है और उसका नॉलेज कितना है इस चीज़ के लेके। उसके बाद है करेज की बात की, तो courage is knowing what not to fear. तो करेज एक्चुअल में क्या है, साहस क्या है? साहस का मतलब ये नहीं है कि किसी भी चीज़ से ना डरना। आप कहें कि शेर सामने आ गया और कहें मैं तो बहादुर हूँ, सामने खड़ा हो जाऊँगा, तो वो आपको छोड़ेगा नहीं, कोई भी हो। लेकिन करेज का मतलब ये है कि किस चीज़ से नहीं डरना चाहिए, ये एक्चुअल में साहस है। जिस चीज़ से डरना चाहिए वो उससे डरना ही चाहिए, लेकिन जिस चीज़ से नहीं डरना चाहिए उसका सामना करना ही करेज है। गुड पीपल नॉट, हाँ, इसके बारे में लॉ के बारे में क्या कहा है, good people do not need laws. जो अच्छे लोग हैं उनको तो कानून चाहिए ही नहीं, वो तो कानून को तोड़ेंगे ही नहीं और वो तो अपना जीवन सही तरीके से बिताएँगे, कोई ऐसा समाज को नुकसान नहीं पहुंचाएँगे। और बुरे लोग जो हैं वो लूप होल ढूंढ देंगे। बात ये कही है कि वो तो अपनी अपने आप रिस्पॉन्सिबली बिहेव करेंगे जो अच्छे लोग हैं, और बुरे लोग हैं वो उस पर आप कितना ही कानून लगा लो, वो एक दिन आपके कानून को तोड़ेंगे और या कोई ना कोई लूप होल ढूंढ लेंगे जिसमें वो वो क्राइम कर सकें, वो बुरा काम कर सकें। तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि कानून होने की ज़रूरत ही नहीं है, ये तो कतई नहीं है। लेकिन इन्होंने कहा ये बात सही है, आप जानते हैं कि अच्छे लोग कानून का अपने आप ही पालन कर लेते हैं, चाहे उनको बताओ चाहे ना बताओ। अब बात आती है ये ये वाला बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये आपको समझ में आएगा कि प्लूटो जो हैं, प्लेटो जो हैं, वो डेमोक्रेसी के बिल्कुल पक्षधर नहीं थे। न सोक्रेटिस थे न प्लेटो थे। सोक्रेटिस का भी मैंने बताया था कि उन्होंने कहा था कि देखिए उस समय, आज भी अगर आप बात करें, देखिए एक चीज़ रहती है, एक डीमेरिट पॉइंट होता है डेमोक्रेसी का, वो ये है कि वो हर व्यक्ति के ऊपर एक बर्डन डाल देता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल देता है कि आपको सही डिसीजन लेना है। पूरे समाज की जिम्मेदारी आपके ऊपर है, पूरे देश की जिम्मेदारी हर एक व्यक्ति के ऊपर इक्वली है डिस्ट्रीब्यूट। क्यों? क्योंकि वो उसके ऊपर कुछ कर्तव्य हैं, वो अपने पॉलिटिशियंस को चुनता है, अपने लीडर्स को चुनता है, साथ ही साथ जिस भी तरीके के डिसीजन लेगा तो हर व्यक्ति के ऊपर एक भार आ जाता है कि उसको इतना समझदार होना पड़ेगा कि वो सही डिसीजन ले पाए। लेकिन ऐसा तो है नहीं, हर व्यक्ति इतना पढ़ा लिखा नहीं है, इतना समझदार नहीं है और हर किसी का जो थॉट प्रोसेस है वो हर एक टॉपिक के लिए बेहतर नहीं हो सकता। इसीलिए सोक्रेटिस कहते थे कि डेमोक्रेसी में जो है, डेमोक्रेसी है वो एक तरह से बेवकूफ़ों की सरकार है, उसमें आप वो एक बहुत बेहतर विकल्प नहीं है। अगर आप सारे विकल्पों को देखें गवर्नमेंट के आज के समय भी तो डेमोक्रेसी सबसे बेहतर है, लेकिन वो परफेक्ट नहीं है। परफेक्ट तो कोई भी नहीं है, कोई भी सरकार का वर्जन आप देखें तो वो परफेक्ट नहीं हो सकता। लेकिन यहाँ पे जो बात की है प्लेटो ने वो ये कही है कि डिक्टेटरशिप हमेशा जो है वो डेमोक्रेसी से ही राइज होती है। ये बात समझिए। डेमोक्रेसी ऐसे एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे बहुत सारे। आप हिटलर का एग्जाम्पल देख लीजिए, जब हिटलर सत्ता में आया था तो वो चुनाव जीत के आया था, जर्मनी में चुनाव जीत के नाजी पार्टी सत्ता में आई थी, उसके बाद वो डिक्टेटर बन गया। लोगों को इस चीज़ का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि हिटलर उनके साथ क्या करने वाला है आने वाले समय में, लेकिन ये हुआ तो डेमोक्रेसी में ही ना। तो ऐसा मानते थे प्लेटो कि अगर बहुत ज़्यादा लिबरल सोसाइटी बना दी तो उसमें से एक व्यक्ति एक दिन आएगा और वो आपकी, आप सभी को कंट्रोल कर लेगा, अपना गुलाम बना लेगा और डिक्टेटरशिप वहाँ पे लागू कर देगा। तो ये डिक्टेटरशिप इसके पक्षधर नहीं थे, वो कहते थे कि एक ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो पूरी तरीके से गवर्न करे। एम्परर की इसमें मोनार्की में बिलीव करते थे और सोक्रेटिस ये कहते थे कि एक समूह जो कि जो समझदार लोगों का समूह जो है, जो जानते हो फिलोसॉफिकल आइडियाज़ जानते हो, किस तरीके से समाज का अच्छा बुरा भला समझते हो, उनको सत्ता में आना चाहिए। ठीक है, ये तो उनके आइडियाज़ हो गए उनके जीवन के बारे में। इनसे आप वो भी हो सकते हो सहमत भी और असहमत भी हो सकते हो, वो आपकी चॉइस है। अब इनकी बात करते हैं लाइफ की। 428 बीसी में इनका जन्म हुआ। मैंने आपको क्या कहा, 428 से लेकर 23 के बीच में कहीं भी हुआ है। सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल यही है कि एथेंस में 428 बीसी में हुआ था इनका जन्म। इनके पिता का नाम था एरिस्टोन, ये एक डिसेंडेंट थे एथेंस के किंग्स के, और इनकी माता जो थी पेट्रिशियन, पेरिस्टियोन्स, पेरिस्टियोन्स, ये नाम आप ध्यान रख लीजिएगा, ये नाम ये आपको याद नहीं रखना है, बस समझा रहा हूँ। इनके जो माता और पिता दोनों ही थे वो शाही परिवार से थे, रॉयल फैमिली से थे, तो अच्छा खासा इनका बैकग्राउंड था। उसके बाद इनका जो नाम है प्लेटो, वो कहाँ से पड़ा? कुछ स्कॉलर्स का मानना है कि इनके दादाजी का नाम जो था वो भी प्लेटो था, तो उन्हीं के बाद जो वेस्टर्न कल्चर में हुआ करता था कि जो बड़ा बेटा होता था, बड़ा ग्रैंडसन हुआ करता था, उसका नाम दादाजी के नाम पे भी रख दिया करते थे, तो उसके बाद इनको ये नाम मिला प्लेटो।
ठीक है, तो यहाँ ये है भारत के इधर में, अगर वेस्ट में जाएंगे तो ये ग्रीस है, ये जिसको हम भारत में यूनान कहते हैं हिंदी में। तो ये यूनान जो है यहाँ की राजधानी है एथेंस, एक सिटी है यहाँ पे, उस एथेंस में इनका जन्म हुआ था। अब बात ये आती है, प्लेटो जब छोटी ही एज में थे तब इनके पिता की डेथ हो गई थी। उसके बाद इनकी मम्मी जो थी उन्होंने दोबारा से शादी कर ली और उनके अंकल जो थे जिनसे शादी की थी इनके अंकल, वो एक पॉलिटिकल, उनका काफ़ी पॉलिटिकल कनेक्शन थे, वो एम्बेसडर थे पर्शिया में। और उसके बाद से क्या होता है कि मतलब कम कंटिन्यूसली ये एक शाही बैकग्राउंड से जुड़े रहे। उसके बाद इनके भाई बहनों की बात करें तो दो इनके भाई थे, एक बहन थी, एक हाफ ब्रदर था। ठीक है, कौन कितना बड़ा था छोटा था उसके बारे में कोई डिटेल मिलती नहीं है, लेकिन जब भी आप डायलॉग्स को पढ़ते हैं, जो 36 डायलॉग्स की बात मैं कर रहा था प्लेटो की, तो उसमें इनकी फैमिली का जिक्र कई बार आता है और अपनी फैमिली के साथ इनके रिलेशन अच्छे थे और उनके बारे में बात करते थे। सोक्रेटिस अपनी फैमिली के बारे में ज़्यादा बात नहीं करते थे, और क्योंकि सोक्रेटिस के बारे में लिखने वाले भी उनके शिष्य थे तो वो बात कितनी करते थे उन चीज़ों को उन्होंने शायद अवॉइड भी कर दिया हो, ये पता नहीं चलता। अब बात करते हैं कि प्लेटो की एजुकेशन और उनके जीवन में एक चेंज कैसे आया और वो फिलोसोफर कैसे बने। शुरुआत में उनको कहा जाता है कि वो पहलवानी करने के शौकीन हुआ करते थे, उनको रेसलिंग करने का अच्छा था, उनके पास पॉलिटिक्स में जाने का भी मौका था कि वो पॉलिटिकल, क्योंकि बैकग्राउंड था उनका, तो वो पॉलिटिक्स में भी जा सकते थे। फिलोसोफर कैसे बने, इस तरीके के एजुकेटर कैसे बने, स्कॉलर वो। तो एक तो वो मिले ग्रीक फिलोसोफर सोक्रेटिस से, और सोक्रेटिस के विचारों से वो इतने ज़्यादा प्रभावित हो गए कि वो सोक्रेटिस को उन्होंने अपना गुरु मान लिया। उसके बाद सोक्रेटिस के जो मेथड्स थे वो गजब के थे, वो किसी भी व्यक्ति को सोचने के लिए मजबूर कर दिया करते थे। सोक्रेटिस का ये तरीका था, सोक्रेटिस मेथड जिनको कहते हैं, कि कोई भी व्यक्ति अपने इनर सेल्फ को जानना चाहता है या बाहरी दुनिया को जानना चाहता है तो उनके बहुत सारे सवाल हैं, वो हर एक चीज़ के पीछे रीजन ढूंढते थे, रीजनिंग ढूंढते थे और उस रीजनिंग के थ्रू ही चीज़ों को एक तरह से डायलॉग करते थे, लोगों से बातचीत करते थे, अपने फिलोसॉफिकल आइडियाज़ को स्प्रेड करते थे। तो यहाँ से जो कैरेक्टर डेवलप हुआ प्लेटो का, और वो एक बहुत होनहार व्यक्ति थे प्लेटो, तो सोक्रेटिस की बातों को उन्होंने बहुत जल्दी अडप्ट किया। और उसके बाद अगर बात करें दूसरा सिग्निफिकेंट जो इवेंट हुआ वो था पेलोपोनिक वॉर। पेलोपोनिक वॉर जो हमने बात की थी सोक्रेटिस के समय भी, वो वॉर था ग्रीस और स्पार्टा के बीच में। ग्रीस और स्पार्टा, अगर मैं मैप में आपको दिखाऊं तो यहाँ पे स्पार्टा हुआ करता था, यहीं के वेस्टर्न पार्ट में ग्रीस के, यहाँ पे स्पार्टा था। स्पार्टा और ग्रीस के बीच में ये वॉर हुआ जिसमें स्पार्टा की जीत हुई और यहाँ पे ग्रीस हार गया। और उस लड़ाई के बाद ही जो जिम्मेदारियाँ तय करी गई कि कौन-कौन व्यक्ति था जिसकी वजह से हम ये युद्ध हार गए, तो सोक्रेटिस पे भी ज़बरदस्ती का आरोप लगाया गया। सोक्रेटिस ने खुद को डिफेंड भी करने की कोशिश की, लेकिन फिर भी उनको मार दिया गया, उनको जहर का प्याला दिया गया। ठीक है, उसके बाद क्या है, एथेंस हार गया था, एथेंस यानी कि ग्रीस हार गया था, तो वहाँ से डेमोक्रेसी तो ख़त्म हो गई और यहाँ पे एक ओलियोग्रेसी आ गई। ओलियोग्रेसी यानी एक एलिट क्लास जो है जब गवर्न करती है, बहुत सारे लोग जो हैं मिलके एलिट क्लास के, वो उनको गवर्न करते हैं, तो उसको ओलियोग्रेसी कहते हैं। मतलब जो जिनके पास पावर है, जो एलाइट क्लासेस, वो करने लग गई। उसके बाद क्योंकि इस एलाइट क्लास में प्लेटो की फैमिली तो ऑलरेडी थी, उसके भी रिश्तेदार यहाँ पे थे जो इस पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व थे, और वो जो एक नोटोरियस थर्टी टायरेंट्स कौन थे, जो ये जो अगर बात करें जो नई सरकार बनी थी इसमें तीस ऐसे टायरेंट्स माने जाते हैं जो कि उस समय बुरी तरीके से जो एथेनियन लोग हैं उनके अधिकारों का हनन कर रहे थे, उनको पूरी तरीके से प्रताड़ित कर रहे थे, क्योंकि हारा हुआ था ग्रीस और स्पार्टा के लोग इनके ऊपर एक तरीके से रूल कर रहे थे। तो यहाँ पे एक तरीके से खराब समय चल रहा था पूरी तरीके से पूरे के पूरे ग्रीस में। अब धीरे धीरे उसके बाद ये गोलियोग्रेसी ख़त्म हुई, धीरे धीरे बाद में फिर से डेवलपमेंट डेमोक्रेसी आई, और डेमोक्रेसी आने के बाद तीन सौ निन्यानवे बीसी में सोक्रेटिस को एक तरीके से यहाँ का जो जस्टिस सिस्टम था उसके तहत मौत की सज़ा दी गई। और सोक्रेटिस के सामने ये रास्ता दिया गया कि या तो आप जहर का प्याला पी लो या फिर आप यहाँ से एथेंस को छोड़ के चले जाओ, एग्जाइल पे चले जाओ और माफ़ी मांग लो। तो सोक्रेटिस ने जहर का प्याला पीना पसंद किया और अपने जो विचार हैं उनसे किसी भी तरीके का समझौता नहीं किया। उसके बाद सोक्रेटिस की डेथ हुई, प्लेटो के जीवन पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा और वो बहुत ज़्यादा आहत हुए इस चीज़ से कि ये जस्टिस सिस्टम जो मेरे गुरु को खा गया ये बहुत गलत है। और फिर वो सोक्रेटिस के आइडियाज़ और जो उनकी फिलोसॉफिकल आइडियाज़ हैं उनको वो लोगों के बीच में लेके जा रहे थे खुद। और अगले बारह सालों तक उन्होंने पूरे मेडिटेरियन रीजन के अंदर एक तरीके से ट्रैवल किया, मैथमेटिक्स को पढ़ा। पाइथागोरस भी उस समय के ही फिलोसोफर थे, पाइथागोरस से काफ़ी प्रभावित भी थे। पाइथागोरस की भी Biography हम जल्दी करने वाले हैं। और उसके बाद ज्योमेट्री, ज्योग्राफी, जियोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी, जो थियोलॉजी है, इन सभी विषयों में उन्होंने पढ़ाई करी और चीज़ों को समझा और अपनी जो चीज़ें समझी वो दूसरे लोगों को पढ़ाई भी। उसके बाद उन्होंने खुद का जो एक्सटेंसिव वर्क है उसको करना शुरू कर दिया। अब बात करें प्लेटो के जीवन की, तो वो तीन चरणों में पढ़ा जाता है। तीन चरण, पहला जो फेज है, पहला पीरियड, उसमें तो ये पीरियड है जो तीन सौ निन्यानवे से लेकर तीन सौ सतासी के बीच का जो बारह साल का जो समय है जिसमें वो अपने गुरु की डेथ के बाद लोगों तक पहुंच रहे थे। तो इसमें वो सोक्रेटिस के जो आइडियाज़ हैं उन्हीं के ऊपर काम कर रहे थे, उन्हीं की लोगों तक पहुंचा रहे थे। जो अपोलॉजी ऑफ सोक्रेटिस है वो सब चीज़ें उन्होंने लिखी। अभी तक वो सोक्रेटिस जोन में थे बेसिकली, ये कह सकते हैं। दूसरा टाइम है सेकंड फेज या मिडल फेज जिसको कहा जाता है, इसमें उन्होंने अपने खुद के फिलोसॉफिकल आइडियाज़ लोगों के बीच में स्प्रेड करना शुरू किया। रिपब्लिक जैसी किताब यहाँ पे उन्होंने लिखी और बाकी जो डायलॉग्स हैं उनके वो लिखे कि समाज कैसा होना चाहिए, इंडिविजुअल अपनी जो सोच थी वो सब है। वो अभी मैं आगे आपसे डिस्कस करूँगा कि किस तरीके की थ्योरीज उन्होंने दी हैं।
और थर्ड पेज जो है उसमें उन्होंने आर्ट के वाले जो रीजन है उसमें चले गए, आर्ट के बारे में उन्होंने अपने बात बताई। इनके बारे में हम बात करेंगे सेपरेट वीडियो में। डांस के बारे में क्या कहते थे Plato, म्यूजिक के बारे में, ड्रामा के बारे में क्या कहते थे, ये काफ़ी बड़े-बड़े हैवी उन्होंने इसके ऊपर डायलॉग्स लिखे हैं। उन सभी डायलॉग्स को आप एक वीडियो में नहीं पढ़ सकते, उनको एक एक करके अलग से पढ़ना पड़ेगा, वो हम समझेंगे किसी टाइम। तो ये तीन फेज में Plato का जीवन चलता है। कुछ चीज़ें जो फिलोसॉफिकल आइडियाज़ हैं उनको हम जरूर पढ़ेंगे। अब बात करें किन किन फिलोसोफर से सोक्रेटिस प्रभावित थे, तो पाइथागोरस से थे, हेराक्लीटस से थे, पेरिमेंडियस से थे, ये प-, ये पारस के उसमें थे, पर्शिया के यहाँ पे महान फिलोसोफर माने जाते हैं। और परमेंडियस को तो माना जाता है कि मेटाफिजिक्स के फादर थे एक तरीके से ये, और सोक्रेटिस तो इनके गुरु थे ही थे, ये बातें हैं। अब बात करते हैं Plato की एकेडमी का। तो इन्होंने तीन सौ अस्सी, थ्री एटीज़ के समय पे ये एकेडमी है, इस इंस्टीट्यूट को खोला। ये एक पार्क में एक इंस्टीट्यूट था, ऐसा नहीं कि कोई बड़ी सी बिल्डिंग थी जैसे कि आप तक्षशिला नालंदा जैसे देखेंगे उस तरीके का इंस्टीट्यूट नहीं था। एक पार्क के अंदर एक एथेनियन हीरो के नाम पे एक पार्क बनाया हुआ था, पब्लिक पार्क था, वहाँ पे ही अपने लोगों को बुलाते थे और वहाँ पे उनको लेक्चर दिया करते थे। तो कोई बड़ा ऐसे इंस्टीट्यूट या कोई बड़ी बड़ी लाइब्रेरीज ये सब चीज़ें नहीं थी, अपने जो फिलोसॉफिकल आइडियाज़ हैं वो लोगों के बीच में स्प्रेड करते थे यहाँ पे आके। उसके बाद ये जो अकेडमी है ये तीन, देखिए तीन सौ अस्सी बीसी में बनी थी और पाँच सौ उनतीस सीई में जाके इस अकेडमी जो है इसको पूरी तरीके से बंद कर दिया गया। ये बाद में यहाँ पे रोमन अंपायर आ गया था, आप जानते हैं ग्रीक अंपायर को पूरी तरीके से इकतीस बीसी आते आते कंप्लीटली हेलेनिस्टिक पीरियड भी खत्म हुआ था। उसके बाद जाके यहाँ पे रोमन अंपायर ने ग्रीक अंपायर को अपने कंट्रोल में ले लिया था। तो जूलिनियंस जस्टिनियन फर्स्ट नाम के एक एम्परर थे, इन्होंने पाँच सौ उनतीस सीई में जाके उस एकेडमी जो इंस्टीट्यूट था उसको पूरी तरीके से क्लोज करवा दिया। और क्लोज करवाने का कारण क्या था, उसके बाद तो बिल्डिंग्स वगैरह बनी गई थी Plato की डेथ के बाद। तो कारण ये था कि ये मानते थे क्योंकि अभी तक रोमन अंपायर में आ चुका था क्रिश्चियनिटी रिलीजन, तो क्रिश्चियनिटी को ये थ्रेट मानते थे कि पैगनिज्म रिलीजन को ये लोग फॉलो करते हैं, ये जो लोग हैं जो ग्रीक माइथोलॉजी वाले लोग हैं, ग्रीक्स के लोग हैं, ये यहाँ पे पैगनिज्म को ना फैलाएं और यहाँ पे क्रिश्चियनिटी को कोई थ्रेट ना रहे, इसलिए इन्होंने अकेडमी को बंद करवा दिया था जस्टिनियन फर्स्ट ने। उसके बाद अकेडमी का जो योगदान है एस्ट्रोनॉमी में, बायोलॉजी में, मैथमेटिक्स, पॉलिटिकल थ्योरीज और Philosophy में, वो तो आप सभी देख ही रहे हैं आगे चल के कहाँ तक वेस्टर्न Philosophy में इनका प्रभाव रहा है। तो यहाँ से बहुत बड़े-बड़े फिलोसोफर निकले हैं, एरिस्टोटल जैसे लोग यहाँ से अकेडमी से निकले हैं, तो ये तो आप जानते ही हैं। और भी आप देंगे सिनिडियस, उसके अलावा थेंटेडियस, थेंटेटियस जो है एक महान मैथमेटिशियन हुआ करते थे वहाँ के। तो ये सब लोग यहाँ से निकले हैं। एरिस्टोटल भी 20 साल तक अकेडमी का हिस्सा रहे और एरिस्टोटल और प्लेटो के बीच में, प्लेटो के सबसे अच्छे शिष्य थे प्लेटो एरिस्टोटल। उसके बाद भी इनके बीच में कुछ पॉलिटिकल वैचारिक मतभेद थे। उसके बाद एरिस्टोटल ने इसका जो ऑब्वियसली जब प्लेटो की डेथ हो रही थी तो इनके डायरेक्टर का जो पद था अकेडमी में वो एरिस्टोटल को मिलना तय था, लेकिन एरिस्टोटल ने डायरेक्टर का पद लेने से मना कर दिया और उन्होंने अपना खुद का स्कूल खोला जिसका नाम है लाइसियम। ठीक है, ये तो एरिस्टोटल ने खोला था, एरिस्टोटल के जीवनी में आप जाके देख भी सकते हैं। अब बात करते हैं प्लेटोनिक आइडियाज़ और Philosophy के बारे में, किस तरीके के आइडियाज़ इन्होंने दी। अब देखिए पहला आइडिया है थिंक मोर। ये देखिए ज़्यादा बेसिक आइडियाज़ हैं, आगे आगे इनकी Philosophy के बारे में बात करेंगे। थिंक मोर, सोक्रेटिस का आइडिया जो था वो भी कुछ इसी तरीके का था। एक आइडिया था कि आप अपने इनर सेल्फ और बाहरी दुनिया के बारे में उसकी रीजनिंग को समझिए कि कौन क्यों कुछ कर रहा है, कोई घटना क्यों हो रही है, उसके पीछे का कारण क्या है। ऐसे ही किसी चीज़ में मान मत लीजिए, अंधविश्वास मत कीजिए, आप चीज़ों को समझिए, उसके पीछे की रीजनिंग को समझिए और उसके लिए आपको सोचना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद है let your lover change you. जो आपको प्रेम करता है, कोई भी व्यक्ति है, आपके फैमिली है, आपका लवर है, वो आपको चेंज करना चाहता है तो चेंज होइए, आप अड़िग मत रहिए, आप एक तरीके से रिजिड मत होइए, अपने आप को इतना लिबरल ज़रूर बनाइए कि जो लोग आपका भला सोचते हैं तो आपके भले के लिए आपको जो चेंज करना चाहते हैं तो उनके लिए आपको चेंज होना चाहिए। ठीक है, डिकोड कीजिए, जो ब्यूटी का मैसेज है उसको डिकोड कीजिए। सोसाइटी के रिफॉर्म की हर एक फिलोसोफर बात करता ही है, जो बड़ा बड़े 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 फिलोसोफर हैं वो ये ज़रूर कहते हैं कि आप अपनी एजुकेशन का जो पर्पज़ है उसका इस्तेमाल समाज के बेटरमेंट में ज़रूर कीजिए, उसके रिफॉर्म्स में ज़रूर कीजिए, लोगों को एजुकेट ज़रूर कीजिए। ऐसा नहीं है कि नॉलेज कलेक्ट कर लिया और अपने अंदर रखा और खुद के भले के लिए सोचने लग गए, समाज जाए भाड़ में, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें तो आइडिया हैं, ये तो बेसिक आइडियाज़ हैं। अब इनके Philosophy की बात करते हैं तो इसमें दो मेन थ्योरी हैं। एक तो है थ्योरी ऑफ फॉर्म, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको समझना जो मेन जीवन है उससे भी, और एक है एलिगोरी ऑफ द केव। ये दो एग्जाम्पल, वो तो एग्जाम्पल है एक तरीके का, उसको मैं समझाऊंगा आपको। ये थ्योरी ऑफ फॉर्म क्या है इसको समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एरिस्टोटल, सॉरी प्लेटो के हिसाब से दो वर्ल्ड एग्जिस्ट करते थे एक ही समय पे। दो वर्ल्ड हैं, दो वर्ल्ड किस तरीके के हैं उसकी बात करते हैं। The physical world not the really the real world, instead ultimate reality exist beyond our physical world. हम जो दुनिया देखते हैं ना, जिस दुनिया में हम रहते हैं, मतलब हम अर्थ पे रहते हैं, जो दुनिया हम देख रहे हैं वो रियल नहीं है अकॉर्डिंग टू प्लेटो। प्लेटो का एक अपना खुद का वर्ल्ड है जो कि परफेक्ट है, उसमें हर एक चीज परफेक्ट है, वो वर्ल्ड ही इतना प्योर है, उसमें कुछ भी अनपरफेक्ट है ही नहीं।
उसमें हर एक चीज़ अगर वो डिग्रेड ही नहीं होती। आप एक चीज़ देखिए, जिस वर्ल्ड में हम रहते हैं, फिजिकल वर्ल्ड में, उसमें कुछ भी परफेक्ट नहीं है। हर एक चीज़ है उसका अंत हो जाएगा। आप जिस अर्थ पे रहते हैं इसका भी ऐसा माना जाता है कि एक समय आएगा और अर्थ खत्म हो जाएगी। आप देखते हैं अपने हाथ में मोबाइल होगा जिसमें वीडियो देख रहे हैं, वो मोबाइल आपने नया खरीदा, लेकिन वो कितना भी उसको प्रिजर्व, कितना भी बचा के रख लो, लेकिन एक ना एक दिन वो ख़राब हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। कोई भी व्यक्ति, बच्चा जन्म लेता है, एक ना एक दिन उसकी डेथ होनी पक्की है। पहले कितना भी उसको कैसे भी बचा के रख लो, नहीं बचा सकते, अमर कोई नहीं हो सकता। कोई भी सामान, कोई भी चीज़ जो है इस अर्थ पे, इस वर्ल्ड में, वो कितना भी प्रिजर्व करके रख लो, उसका अंत होगा ही होगा, वो डिग्रेड होगा ही होगा। लेकिन जो प्लेटो का वर्ड है, जो आइडियलिस्टिक वर्ड है, आइडियल वर्ड जिसको बोला गया है, जो स्पिरिचुअल रेल्म है, उसको, उसके अंदर कुछ भी डिग्रेड नहीं होता, उसमें सब कुछ परफेक्ट रहता है और जैसा है वैसा का वैसा ही रहता है हमेशा। तो दो वर्ल्ड की बात की है, एक है फिजिकल रेल्म, एक है स्पिरिचुअल रेल्म। और फिजिकल रेल्म तो वो है जिसको हम, जिसके साथ हम डेली लाइफ में इंटरेक्ट करते हैं, जो मेटलिस्टिक स्टफ हैं। आपके मेरे हाथ में जैसे ये पेन है, उसके अलावा ये जिस पे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये है, टेबल है, चेयर है, ये सब चीज़ें जो हैं ये क्या हैं जिनको मैं टच कर रहा हूँ, सेंस कर रहा हूँ, स्मेल कर रहा हूँ, वो सब चीज़ें हमारे सेंसेस के दायरे में है। लेकिन एक ऐसा वर्ल्ड है जो हमारे सेंसेस के दायरे से बाहर है, और वो हम कहते हैं कि वो तो इमेजिनरी हो गया, लेकिन प्लेटो कहते हैं वही रियल है। जो आप, जिसको आप इमेजिनरी मान रहे हैं वो रियल है, और जिसको आप रियल वर्ल्ड मान के चल रहे हैं वो तो एक्चुअल में कॉपी है, वो तो एक शेडो है उस, वो जो रियल वर्ल्ड है, जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है, उसका एक तरीके से वो तो कॉपी है और उसमें वो इमेज है इसकी, समझ रहे हो बात को, शेडो है। जिस वर्ल्ड में हम रह रहे हैं वो रियल नहीं है, जो स्पिरिचुअल रेल्म है वो रियल है, और हम जिस वर्ल्ड में रह रहे हैं वो इसकी, उसकी कॉपी है। ये कहना चाहते थे प्लेटो, ठीक है। तो इसीलिए ये प्लेटोनिज्म का जो प्लेटोनिक वर्ल्ड है, इसी की वजह से इनकी थ्योरीज को कहा जाता है कि ये तो एक तरीके से यूटोपियन बात कर रहे हैं, ये तो ऐसे वर्ल्ड की बात करें, idealism की बात कर रहे हैं, ऐसा कुछ होता ही नहीं है, परफेक्शन कुछ होता ही नहीं है। तो प्लेटो कहते हैं परफेक्शन होता है लेकिन हम उस तक नहीं पहुंच पाते, ये हमारी कमी है। परफेक्शन होता है और जिस स्पिरिचुअल वर्ल्ड की मैं बात कर रहा हूँ वो तो वहाँ तो होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने ये एग्जाम्पल लिया है, देखिए जब मैं आपको कहूँ कि एक चेयर के बारे में सोचिए, इसको बिना देखे भी, तो आपके दिमाग में कोई ना कोई चेयर ज़रूर आएगी। जो चेयर आप रोज़ देखते हैं, हो सकता है वो चेयर आपके दिमाग में आ जाए। आपके प्लास्टिक की चेयर भी आ सकती है, लकड़ी की चेयर भी आ सकती है, ऐसी चेयर भी आ सकती है, या फिर ऐसी ऑफिस वाली जो कंफर्टेबल चेयर है वो भी आ सकती है। तो लेकिन इसमें से कोई सी भी चेयर क्या कंप्लीटली परफेक्ट है क्या?
इसकी बात करूँ तो आप कहेंगे कि ये इसकी सीटिंग जो है वो इतनी कंफर्टेबल नहीं है, ज़्यादा समय तक बैठ नहीं सकते, इसमें तो आर्म्स भी नहीं है तो इसको पकड़ भी नहीं सकते, आप कहेंगे ज़्यादा नहीं बैठ सकते। उसके बाद कहेंगे इसकी सीटिंग कंफर्टेबल है लेकिन इसमें ज़्यादा देर तक इसमें भी नहीं बैठा जा सकता, बैक को इतना रिलीफ नहीं मिलता। फिर इसकी बात आएगी, कहेंगे कि इसमें रिलीफ है, आर्म भी हैं, नीचे व्हील्स भी हैं, पीछे से बैक में भी अच्छा सपोर्ट है, लेकिन क्या ये भी परफेक्ट है? इसके ऊपर मैं कहूँ कि आपको दो साल तक इसी चेयर पे ऊपर बैठे रहना है तो आप बैठ सकते हैं? नहीं। कंप्लीट परफेक्शनिज्म तो नहीं है, कंप्लीट कंफर्ट तो ये भी नहीं प्रोवाइड कर सकती। कुछ भी हो, कोई भी चीज़ इस दुनिया की कंप्लीटली परफेक्ट है ही नहीं। तो बात है कि कंप्लीट परफेक्ट कुछ भी नहीं है तो एक परफेक्शन भी होगा कहीं ना कहीं। कोई भी चीज़ है उसका कोई तो परफेक्ट वर्जन होगा, कोई तो परफेक्ट वर्जन होगा, और वो कहाँ होगा? वो प्लेटो के स्पिरिचुअल रेल्म में होगा, बाकी कहीं पे भी नहीं हो सकता, ऐसा प्लेटो का मानना है। तो ये सब मेटाफिजिक्स में भी और फिलोसॉफी में इन्होंने बात की। एक ये और इनका कॉन्सेप्ट है और बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है, allegory of the cave. The allegory of the cave क्या है इसको और समझिए। ये देखिए, ये एक ज़मीन है, हमारी जो अर्थ है उसकी ज़मीन की ऊपरी सतह है, और इसके नीचे एक खोद दी गई है पूरी की पूरी खान, एक तरीके से ये एक तरीके से केव बना दी गई है। इस केव में इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि ये दीवार है, इस दीवार के इधर कुछ बंदी बना दिए गए हैं, कुछ लोग बैठे हैं, वो स्लेव हैं। अब उन स्लेव को कंट्रोल करने के लिए क्या-क्या हो रहा है देखिए, यहाँ पे आग जला दी गई है, यहाँ पे रोशनी करने के लिए आग जला दी गई है, और यहाँ पे कुछ लोग जो हैं वो कुछ इस तरीके के पपेट्स लेके हवा में रख रहे हैं, और इसकी जो परछाई बनेगी इसकी वजह से, इस आग की वजह से इन पपेट्स की जो परछाई बनेगी इस दीवार पे, ये लोग क्या देखेंगे, इस दीवार को देखेंगे। अब इसका इस तरीके से देख लीजिए, ये व्यक्ति सिर्फ इस पपेट की परछाई को देख सकता है, इसको पीछे नहीं पता है, इस दीवार के पीछे आग है, इसके आदमी ने इस पपेट को कंट्रोल कर रखा है, इसको कुछ भी नहीं पता है। अगर इसको कुछ भी नहीं पता है तो ये रियलिटी से अनअवेयर है ना। जब रियलिटी से अनअवेयर है तो ये इसी चीज़ को सच्चाई मान के चलेगा कि ये शेडो जो है यही रियलिटी है, इसके अलावा इसको कुछ पता ही नहीं। जैसे हम बात करते हैं ना कुएं का मेंढक, उसके लिए उस कुएं से बाहर कुछ दुनिया है ही नहीं। एक मूवी है मैं आपको बताऊंगा, the Truman show. The Truman show आप देखना, आप इस कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। उसमें एक व्यक्ति होता है, 1998 में आई थी, जिम कैरी की मूवी है। तो वो व्यक्ति उसको एक शहर के अंदर बंदी बंद कर दिया जाता है और उसको पता भी नहीं है बचपन से लेके कि वो उस शहर के अंदर बंदी है। उसके आसपास के लोगों को इसीलिए रखा गया है कि वो उसको उस शहर के दायरे में रखें, उसको उस शहर से बाहर ना आने दें। उस शहर की ही न्यूज़ उसको मिलती है, उसके पास जो मैप है उस शहर से बाहर का नहीं है। आप मान लो आप दिल्ली में रहते हैं और आपको पता चले सिर्फ आप दिल्ली की न्यूज़ देख सकते हैं, इंटरनेट में जो इन्फॉर्मेशन मिले वो भी सिर्फ दिल्ली की है, मैप भी आपको सिर्फ दिल्ली का मिले, आपको इस तरीके से आपके दिमाग में चीज़ें डाल दी जाएं कि इस दिल्ली से बाहर पूरी दुनिया में कुछ भी नहीं है। तो आप क्या, आपको पता चलेगा कि अगर आपको अचानक से न्यूयॉर्क में छोड़ दिया जाए तो आप क्या सोचेंगे कि ये क्या हो गया, ये क्या मैजिक है, ऐसी तो कोई दुनिया सुनी नहीं थी। तो इसी तरीके से जब इस व्यक्ति को इस जगह से, इस केव से बाहर निकाल के अगर रियल दुनिया में छोड़ दिया जाए तो उसके ऊपर क्या होगा? क्या वो इतनी सारी सच्चाई को एक साथ एक्सेप्ट कर पाएगा? उसके लिए उसकी तो आंखें एक तरह से चौंधिया जाएंगी कि ये क्या है, अब मैं सनलाइट देख रहा हूँ, पहले तो मुझे सिर्फ ये शेडो दिख रही थी और कुछ था ही नहीं, कुछ भी चीज़ें, ये जो रियलिटी में आज इतने सारे लोग दिखेंगे वो सब चीज़ें उसको पता ही नहीं थी कि ऐसा कुछ है भी। तो ये सब चीज़ें एलिगरी ऑफ केव में इन्होंने ये समझाने की कोशिश की है कि हम एक्चुअल में एक मैट्रिक्स के अंदर फंसे हुए हैं। मैट्रिक्स भी एक मूवी है, वो भी आप समझेंगे, एक जाल में फंसे हुए हैं, उससे बाहर हम नहीं निकल सक रहे हैं। उस हमारी लिमिट्स हैं, हम एक लिमिट से ज़्यादा जो, जो सेंसेस हमें मिले हैं, पांच सेंस मिले हैं, तो उन पांच सेंसेस से बाहर के दायरे में हम चीज़ें देख ही नहीं सकते। हमें देखने को पता है, हमें सूंघने का पता है, हमें सुनने का पता है, लेकिन इन मतलब और सेंस भी तो हो सकते हैं, उनके बारे में हमें पता ही नहीं है। इस दुनिया से बाहर क्या है उसका हमें पता ही नहीं है, परफेक्ट क्या है हमें पता ही नहीं है, रियलिटी क्या है, शेडो क्या है पता ही नहीं है। इस तरीके का बात इन्होंने समझाने की कोशिश की है। तो जो चीज़ आपके सामने अपीयर होती है हमेशा वही सच्चाई हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। इस चीज़ को इन्होंने समझाने की भी यहाँ पे कोशिश की है। ये सब चीज़ें मैंने यहाँ पे ये चीज़ें लिखी हुई हैं, आप इनको पढ़ भी सकते हैं। मैं आपको इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कर ही दूंगा Telegram पे। तो ये इनके आइडियाज़ हैं जो इन्होंने एलिगरी ऑफ केव में समझाने की कोशिश की है। पॉलिटिक्स के बारे में मैंने एक तो इनका ओपिनियन दिया कि जो डेमोक्रेसी में ज़्यादा बिलीव करते नहीं थे, ना सोक्रेटिस करते थे ना ये करते थे, और ये मानते थे कि एक रूलर जो है वो काफ़ी फिलोसॉफिकल होना चाहिए, जो उसको पता होना चाहिए, उसका सोच का दायरा होना चाहिए इस तरीके का कि वो समझे कि लोगों का भला बुरा किस चीज़ में है। समाज को इन्होंने तीन भागों में बांटा था, सोक्रेटिस और प्लेटो की जो थॉट्स हैं इनमें आगे चल के इन्होंने जो सोसाइटी को एक तरह से कास्ट सिस्टम में या फिर एक तरीके से तीन वर्गों में बांट दिया था, एक क्लासिफिकेशन कर दिया था। एक है प्रोडक्टिव वर्जन, प्रोडक्टिव लोगों का, प्रोडक्टिव कौन है, वर्कर्स हैं, लेबर हो गए, कारपेंटर हो गए, प्लम्बर हो गए, मैसन मर्चेंट्स हो गए, फार्मर्स हो गए, ये सब क्या है, आम जनता है, वो लोग जो काम करते हैं डेली रोजनामा का, और लेकिन ज़रूरत सबको है इनकी, तो ये वर्कर्स हैं। उसके बाद है प्रोटेक्टिव, वो लोग जो प्रोटेक्ट करते हैं, वॉरियर क्लास है, गार्जियन है, सेना के लोग हैं, ये क्या हैं, ब्रेव हैं, स्ट्रोंग हैं। तो इन तीन हिस्सों में बांटा गया है, एक है एपिटाइट, एक है स्पिरिट और एक रीजन, ये तीन हिस्से हैं। तो जो प्रोडक्टिव हैं वो माने जाते हैं एपिटाइट, जो प्रोटेक्टिव हैं जो प्रोटेक्ट करते हैं वो स्पिरिट माने जाते हैं सोल का, और जो गवर्निंग क्लास है, जो रूलर है, फिलोसोफर किंग हैं, वो लोग जो हैं जो इंटेलिजेंट हैं, रैशनल हैं, जिनके ऊपर जिम्मेदारी है, जिनके कंधों पे लोगों को गवर्न करने की, उनको न्याय व्यवस्था प्रोवाइड करने की, वो सब चीज़ों के जो है इनको माना जाता है reason, reason part of the soul. ठीक है, तो ये सोल के तीन हिस्से माने गए हैं, समाज के तीन हिस्से माने गए हैं, और पॉलिटिक्स को इस तरीके से इन्होंने एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया है। ठीक है, कि किसका क्या-क्या काम है और उसको वो उसका रोल क्या है। तो ये क्या है, एपेटाइट है, ये क्या है, रीजनल है, रीजन है। तो ये गवर्न क्लास है, प्रोटेक्टिव है और प्रोडक्टिव हो गई। तीन तरीके की इन्होंने क्लास को बताया है। फाइनली बात करते हैं डेथ की। तो जो इनके डेथ के भी काफ़ी सारे हिस्टोरियंस में मतभेद हैं, अलग-अलग हिस्टोरियंस अलग-अलग बातें करते हैं। कुछ लोग कहते हैं इक्यासी साल की एज में मरे, कुछ कहते हैं बयासी, कुछ कहते हैं चौरासी, तीन सौ अड़तालीस या तीन सौ सैंतालीस बीसी में इनकी डेथ हुई थी। और उसमें भी अलग-अलग मतभेद हैं। कुछ लोग कहते हैं कि सो, सो रहे थे, सोते सोते इनकी डेथ हो गई, एक तरह से बेड रेस्ट पे थे। और कुछ लोग कहते हैं कि शादी में गए थे, शादी में ही उनकी डेथ हो गई वहीं पे। तो ये तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात नहीं है कि जन्म किस ईयर में हुआ और कब कौन सी ईयर में डेथ हुई, क्योंकि उसमें कंट्रोवर्सी है, उसमें नहीं पढ़ना है। लेकिन इनके जो विचार हैं, इनके फिलोसॉफिकल आइडियाज़ हैं, उनको आप ज़रूर समझिएगा। होपफुली आपको plato की जीवन के बारे में चीज़ें क्लियर हुई होंगी। किसी तरीके का कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ Telegram के लिंक में भी आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next class.